नमस्कार, आपका स्वागत है। पशु पक्षी और छोटे जीव जंतुओं के द्वारा हमें बहुत सारे संकेत मिलते हैं। इनमें से कुछ शुभ संकेत होते हैं और इनसे भविष्य में होने वाली शुभ घटनाओं का पता चलता है। वही कुछ संकेत अशुभ भी होते हैं और ये हमारे जीवन में आने वाली मुश्किल परिस्थितियों के बारे में हमें आगाह करते हैं। हमारे शकुन शास्त्र और ज्योतिष शास्त्र में बहुत ही गहराई से अध्ययन करके कुछ निष्कर्ष निकाले गए हैं और इन संकेतों के शुभाशुभ फलों के बारे में बताया है। छिपकली भी एक ऐसा जीव है जो अक्सर हमारे घरों में दिखी जाता है। छिपकली दीवार पर चलने वाले छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों को खाने के चक्कर में कई बार फिसलकर नीचे जमीन पर तो कभी हमारे शरीर पर गिर जाती है। अधिकतर लोग छिपकली से घृणा करते हैं और किसी भी तरीके से इसे हमेशा अपने घर से दूर रखने की कोशिश करते हैं। लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि छिपकली के दिखने या हमारे शरीर के विभिन्न अंगों पर गिरने का एक महत्व होता है। आज हम शकुन शास्त्र और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आपको बताएँगे उन्हें कुछ संकेतों के बारे में जो हमें छिपकली के द्वारा मिलते हैं। तो चलिए जान लेते हैं शरीर के विभिन्न अंगों पर छिपकली गिरने का क्या अर्थ होता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को अवश्य दबाएँ ताकि आप ऐसी आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देख सके। साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूले। सबसे पहली बात, अधिकांशतः पुरुषों के दाएँ और महिलाओं के बाएँ अंगों पर छिपकली का गिरना शुभ माना जाता है। वैसे तो शकुन शास्त्र और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार छिपकलियों का दिखना, छिपकली का अचानक घर में आना तथा छिपकली का शरीर पर गिरना, यह सब अधिकतर शुभ ही माना गया है। शास्त्रों में भी छिपकली को माँ लक्ष्मी का रूप माना जाता है, इसलिए छिपकली का हमारे शरीर पर गिरना माँ लक्ष्मी की ओर से संकेत माना जाता है। यदि घर में छिपकली आ जाए तो उसे मारकर भगाना नहीं चाहिए, बल्कि जब तक वो अपने आप न चली जाए तब तक इंतजार करना चाहिए या फिर किसी ऐसे तरीके से उसे बाहर निकलना चाहिए जिससे उसे कोई नुकसान ना हो। यदि दीपावली के दिन तीन छिपकली आपको नजर आ जाए तो समझ जाइए कि आपका भाग्य ही खुल गया है, आपको धन लाभ होने की संभावना है। इसलिए छिपकली को हल्दी, कुमकुम और चावल चढ़ाकर पूजा करें। दूसरी बात, किसी व्यक्ति के सिर पर छिपकली गिर जाए तो शकुन शास्त्र में इसे बहुत ही शुभ माना गया है। ऐसे व्यक्ति का समाज में मान सम्मान बढ़ेगा और आकस्मिक धन लाभ भी हो सकता है। साथ ही नौकरी और व्यवसाय में उन्नति हो सकती है। यदि माथे पर छिपकली गिरती है तो यह भी शुभ फलदायी होता है। यह संकेत है कि आपका भाग्य उज्जवल होने वाला है। तीसरी बात, यदि किसी व्यक्ति के दाहिने हाथ पर छिपकली गिर जाए तो व्यक्ति को किसी बड़े कार्य में सफलता मिलने की संभावना बनी रहती है और भविष्य में धन प्राप्ति के योग बनते हैं। लेकिन बाएँ हाथ पर छिपकली गिरना धन के खर्च होने का संकेत है। चौथी बात, यदि किसी व्यक्ति के दाहिने गाल पर छिपकली गिरती है तो उसके जीवन में सुख सुविधाओं की वृद्धि होती है। लेकिन यदि बाएँ गाल पर छिपकली गिरे तो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आ सकती है। पांचवी बात, यदि नाक पर छिपकली गिरती है तो उस व्यक्ति के जीवन से कोई बड़ी परेशानी दूर होने वाली है और जल्द ही उसके अच्छे दिन आने वाले हैं। छठी बात, यदि छिपकली किसी व्यक्ति के गले पर गिरती है तो उसको कष्ट देने वाले व्यक्ति खुद ही किसी बड़े संकट में फंसने वाले हैं, यानी कि गले पर छिपकली गिरने से उस व्यक्ति के शत्रु पराजित होते हैं। सातवीं बात, यदि दाएं पैर के किसी भी हिस्से पर जैसे जांघ, घुटना, एड़ी या पंजे पर छिपकली गिरती है तो आपको विदेश की यात्रा के योग बन सकते हैं और यदि ये यात्राएं आपके व्यवसाय या नौकरी से संबंधित हो तो ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होगा। इसके विपरीत यदि बाएं पैर के किसी हिस्से पर छिपकली गिरती है तो इसका परिणाम अच्छा माना नहीं जाता। इससे घर में कलह की स्थिति निर्माण होती है। आठवीं बात, यदि किसी व्यक्ति के मूंछों पर छिपकली गिरती है तो उसका समाज में मान सम्मान बढ़ने का संकेत है। साथ ही आपके किसी कार्य को लेकर आपकी समाज में तारीफ भी हो सकती है। नवी बात, यदि किसी व्यक्ति के दाहिने कान पर छिपकली गिरती है तो उस व्यक्ति को सोने का कोई आभूषण मिलने वाला है या किसी न किसी रूप में सोना घर में आने वाला है। बाएं कान पर यदि छिपकली गिरे तो यह भी शुभ संकेत है। इससे व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा होता है और उम्र भी बढ़ती है। दसवीं बात, यदि किसी व्यक्ति के छाती के बीचों बीच छिपकली गिरती है तो ऐसा व्यक्ति मेहनत के बल पर बहुत आगे जाता है और समाज में बहुत नाम कमाता है। यदि किसी महिला की पीठ पर छिपकली गिरे तो यह शुभ होता है। ऐसी महिलाएं भाग्यशाली होती है और मां लक्ष्मी उनकी पूजा से और उनके व्यवहार से अत्यंत प्रसन्न है। महिला के पीठ पर छिपकली गिरने से घर में सुख समृद्धि आती है और परिवार में शांति बनी रहती है। ग्यारहवीं बात, पुरुषों के बाएं और महिलाओं के दाहिने कंधे पर छिपकली गिरना अशुभ माना जाता है। इससे भविष्य में कुछ ना कुछ अशुभ घटित हो सकता है। ठोड़ी पर छिपकली गिरना भी अशुभ फलदायी होता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से शकुन शास्त्र में शरीर के विभिन्न अंगों पर छिपकली गिरने का अर्थ बताया गया है। आपके शरीर के किन अंगों पर छिपकली गिरी है कमेंट में अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।